बच्चों, आज हम चर्चा करेंगे मानव पर्यावरण अनुकूलन में बुशमैन प्रजाति के बारे में। बुशमैन प्रजाति जो शब्द है वो सत्रहवीं शताब्दी में उच्च आवासियों द्वारा दिया गया था। स्थान स्थान पर आखेट करने वाले उन लोगों को दिया गया था जिनके संपर्क में दक्षिण अफ्रीका में लोग आए और आकार प्रकार में ये लोग नीग्रो प्रजाति से मिलते जुलते थे। ये एक स्वरूप के हैं, उनकी मुखाकृति जो होती है वो लगभग निग्रोइड जैसी होती है, परंतु उनके जबड़े आगे निकले हुए नहीं होते जैसे कि निग्रोइड के होते हैं। जो अपन ने प्रजाति पढ़ी थी तो निग्रोइड प्रजाति की विशेषताएँ भी मैंने आपको बताई थी। तो ना ही इनके होठ बाहर निकले होते हैं और ना ही ये निग्रोइड की तरह आ, इनकी चेहरा होता है। तो इनकी आँखें चौड़ी होती है। निग्रो निग्रिटो के मुख्य गण जो हैं वो आ, इनमें नहीं पाए जाते। और महिलाओं की शारीरिक विशेषता यह है कि इनके नितंबों पे चर्बी जमा होती है। अब आ जाते हैं निवास क्षेत्र पर। निवास क्षेत्र जो है बुशमैन जो दक्षिणी अफ्रीका के उत्तरी पश्चिमी भाग में, दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका में तथा आसपास के उत्तरी क्षेत्र तक फैले हुए हैं। जितने भी वीरान प्रदेश है वहाँ ये लोग पाए जाते हैं। मुख्यतः बसूतोलैंड, नेटाल, जिम्बाब्वे, बोत्सवाना दक्षिणी अफ्रीका के सुदूर उत्तर और पूर्वी भाग में फैले हुए हैं। बुशमैन लोगों का प्रदेश 18 डिग्री दक्षिणी अक्षांश से 27 डिग्री दक्षिणी अक्षांश तक बोत्सवाना में स्थित है। अब यहाँ के भौगोलिक वातावरण की बात करें तो दक्षिणी अफ्रीका एक विशाल पठार है। हाइट यहाँ पर 1000 से 2000 मीटर तक की है और यहाँ ऊँची पर्वत श्रेणियाँ हैं। कालाहारी प्रदेश का जो हिस्सा है वो ऊँचा नीचा है। यह प्रदेश सफ़ेद या काले रंग की मिट्टी से ढका हुआ है। इस मिट्टी के बीच में ही छोटी छोटी पहाड़ियाँ भी आपको दिखाई देती है और यहाँ बालू के टीले हैं जो छः से तीस मीटर तक ऊंचाई लिए होते हैं। अदर जो पार्ट है यहाँ पर वो है बलुही मिट्टी, कुछ वहाँ घास उत्पन्न हो जाती है। बालू के टी टीलों पर ये जो घास की पेटियाँ हैं ये लगभग 160 किलोमीटर लंबी और 650 6 से 15 मीटर चौड़ी होती है। यहाँ यात्रा बहुत कठिन होती है क्योंकि चारों तरफ बालू के टीलों की पेटी है। यहाँ जलवायु अर्ध उष्ण कटिबंधीय प्रकार की है। केवल दक्षिण पश्चिमी क्षेत्र ऐसा है जहाँ ग्रीष्म ऋतु में वर्षा होती है। यहाँ पर वर्षा पूर्वी आधे क्षेत्र जो हैं उनमें पर्याप्त होती है। पूर्वी पर्वत श्रेणियाँ और उनकी सीमा में सघन वन मिलते हैं। यहाँ बालू की टीलों की संख्या में जो छः से तीस मीटर ऊंचे जो बालू के टीले होते हैं वहाँ पर मिट्टी मिट्टी होती है।
अब आपके पूर्वी आधे क्षेत्र जो वर्षा में, जहाँ वर्षा पर्याप्त होती है, उन्हीं पूर्वी पर्वत श्रेणियों में उसकी सीमा में सघन वन मिलते हैं। पश्चिमी शोर में, छोर में पार्कलैंड के रूप में बाद में वो लुप्त हो जाते हैं। और वर्षा की न्यूनता जो धीरे धीरे पहले लंबी घास, फिर कांटीदार झाड़ियाँ, फिर पूर्णतः रेतीले और पथरीले मरुस्थल के रूप में बदल जाती है। अब कालाहारी मरुभूमि की उत्पत्ति जो थी वो बेचुआना लैंड से हुई थी और जिसमें साल्ट पैंस कहते हैं। यहाँ तापमान उनतीस सेंटीग्रेड से उनतीस सेंटीग्रेड से बत्तीस पॉइंट टू सेंटीग्रेड तक रहता है और शीतकाल में ये और ज़्यादा पहुँच जाता है। मरुस्थल अधिक होने के कारण यहाँ दैनिक तापमान में काफ़ी अंतर पाया जाता है। दिन में 45.5 डिग्री सेंटीग्रेड और रात में माइनस छः पॉइंट छः डिग्री सेंटीग्रेड रह जाता है। यहाँ ग्रीष्म ऋतु बहुत अधिक लंबी होती है तथा शीतकाल बहुत छोटा होता है। तापमान के गिर जाने से वर्षा आरंभ होती है और शीतकाल में रात्रि के समय अत्यधिक ठंड पड़ती है, जो बुशमैन लोगों के लिए बहुत कठिनाई वाली होती है। वर्षा का औसत उत्तर और पूर्व में 50 सेंटीमीटर और दक्षिण पश्चिमी में, दक्षिण पश्चिम में केवल 20 सेंटीमीटर होता है। और यहाँ पर जो गामी झील के आसपास का एरिया है, वहाँ पर लगभग 33 सेंटीमीटर वर्षा होती है। अब इन लोगों का जीवन कैसे चलता है? जैसे कि हम पहले ही कह रहे हैं कि मानव पर्यावरण अनुकूलन, यानी इनका जो जीवन है वो आज भी प्राथमिक व्यवसाय आखेट करना, जंगल में रहना, आदिवासी जीवन जीना, इस तरह की इनका जीवन चल रहा है। तो शिकार करना एक प्रमुख काम है और कालाहारी चूँकि एक काफ़ी बड़ा पठारी क्षेत्र है, मरुस्थलीय क्षेत्र है, इस भाग में आखेट प्रधान प्रदेश ज़्यादा हैं। वन और घास के मैदान हैं जहाँ पर कि शिकार की संपन्नता है। गुआमी क्षेत्र और ओकावांगो में कीचड़ के कारण जब वर्षा के जल अधिक हो जाता है तो यहाँ बहुत से पौधे उगाते हैं जो पशुओं की भोजन पूर्ति करते हैं। और पशुओं की भोजन पूर्ति के कारण पशुओं की संख्या बढ़ जाती है तो इस प्रदेश में शाकाहारी और मांसाहारी दोनों प्रकार के पशु पाए जाते हैं। अब शाकाहारी पशुओं में देखेंगे तो एंटीलोप, ब्लेसवाक, जे, जेंसवाक, जेब्रा, जिराफ इस तरह के, और इसी प्रकार से बड़ा कुदरू, छोटा कुदरू जिसे स्टीनबॉक भी कहते हैं, इस तरह के जानवर यहाँ पर मिलते हैं जो भोजन की खोज में घूमते फिरते रहते हैं। अन्य शाकाहारी पशुओं में शुतुरमुर्ग, हाथी, गैंडे, दरियाई घोड़ा, क्वेगा इत्यादि हैं। अब इन पशुओं पर आधारित मांसाहारी पशु भी यहाँ पाए जाते हैं, जैसे शेर, चीता, जंगली बिलार, लिंक्स, हैना और गीदड़ इत्यादि। इसके अलावा छोटे जीव, चींटी, छिपकली, मेंढक, मधुमक्खी, टिड्डी, खरगोश, चमगादड़, चूहे, चूहियाँ, बहुत सारी चिड़ियाँ यहाँ पर वर्षा काल के मौसम में दिखाई देती है। यहाँ पर वर्षा काल में रेंगने वाले कीड़े भी बहुत अधिक मात्रा में हो जाते हैं। छोटे जीव जो बड़े आकार के हैं, वो अन्य मांसाहारी पशुओं के लिए भोजन की पूर्ति करते हैं। वनों की शोभा में अभिवृद्धि करते हैं। यहाँ एक प्रकार की दीमक है, जिसे बुशमैन राइस कहा जाता है, और ये यहाँ के भोजन का प्रमुख अंग के रूप में है। अब शिकार की भी यहाँ एक प्रवृत्ति है कि बुशमैन का यदि कोई घायल शिकारी शिकार करके किसी अन्य क्षेत्र में पहुँच जाता है गलती से तो वहाँ उसे उस शिकार में से अपना हिस्सा, एक हिस्सा उसको देना पड़ता है। और यहाँ वर्षा ऋतु बहुत छोटी होती है, इसलिए जल का अभाव होता है, चरागाह सूख जाते हैं। तो उसके बाद ये लोग जो होते हैं, अपने पशुओं को लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर जीवन निर्वाह हेतु भी जाते हैं। गर्मियों गर्मियों में साधारण वर्षा के समय जब झरने जल से भर जाते हैं तो यहाँ घास, रसभरी और झाड़ियाँ पर्याप्त रूप में पनप जाती हैं। तब यहाँ पर शिकार का कार्य खूब अच्छे से होता है, क्योंकि उस समय जानवर जो हैं घास खाने के लिए और उनको जब जहाँ भी भोजन मिलता है उस जगह वो घूमने लगते हैं। लेकिन जब ग्रीष्म ऋतु होती है, उस समय तेज गर्मी के कारण घास तो सूख जाती है और जो चार पाँव वाले जानवर होते हैं वो बहुत अधिक कैपेसिटी ऐसी रखते हैं अपने अंदर कि वो कुछ तरबूज खाकर और कुछ और वहाँ का जो नारास, वहाँ की जो सूखी घास होती है उसी को खाकर वो लोग कई हफ्तों तक जीवित रह जाते हैं। और ये स्थायी जल छिद्रों से चारों ओर भारी संख्या में एकत्रित होते हैं। ऋतु संबंधी एक रास्ता बुशमैन को सब प्रकार से लाचार कर देती है। जैसे यहाँ खाने के लिए फल पर्याप्त रूप में नहीं मिलते और पशुओं से भोजन सामग्री यहाँ सुविधापूर्वक प्राप्त होता, हो जाती है, लेकिन शिकार करना, पौधे और वनस्पति आदि एकत्रित करने की अपेक्षा इस प्रदेश में सबसे ज़्यादा शिकार करना महत्व रखता है, क्योंकि यहाँ पर जो बड़े जानवर हैं जिनका शिकार कर लिया जाता है तो इनको काफ़ी समय तक भोजन प्राप्त हो जाता है।
अब ये लोग चतुर शिकारी होते हैं, अपने आपको छिपाते हुए शिकार के बहुत पास पहुँच जाते हैं और अपने आप का रूप बदलने में भी ये चतुर होते हैं, जंतु की आवाज़ की नकल कर लेते हैं और तीरों पर विष लगा कर रखते हैं जिससे शिकार को मारने में आसानी हो। लेकिन इनके जो विषैले तीर होते हैं तो इनके पास शायद बहुत पावरफुल विष नहीं होता है, तो ये काफ़ी टाइम तक शिकार के मरने का इंतज़ार करते हैं, उसके पीछे पीछे भागते हैं ताकि वो कहीं इधर उधर ना चला जाए। बड़े बड़े शिकार जो होते हैं उनको फंसाने के लिए विभिन्न प्रकार के तरीके काम में लाते हैं। जैसे प्रत्येक व्यक्ति अपने परिवार के लिए शिकार करता है। कई स्थानों पर जहाँ भविष्य के लिए शिकार छुपा के रखा जाता है, वहाँ ये लोग क्या करते हैं, एक छड़ी गाड़ देते हैं और मधुमक्खी के छत्ते, शुतुरमुर्ग के घोंसले और उनके पास जैसे बेल, लता, इनकी जड़ों के आसपास ये अपना निशान अंकित कर देते हैं। बड़े शिकार जब भी ये करते हैं तो आपस में मिल बांट कर खाते हैं। और जो ये निशान लगाते हैं वो इनका व्यक्तिगत चिन्ह होता है, तो उससे इनका स्वामित्व प्रकट होता है कि ये जो स्थान है यहाँ जैसे आ, हम ये जो मधुमक्खी का छत्ता है या शुतुरमुर्ग के घोंसले का अंडा है और ये सब आ, हमारे मेरे है व्यक्तिगत चिन्ह होता है और उसी के अनुसार वो स्वामित्व को प्रकट करता है। ये आपका एक बुशमैन की सामान्यतः जानकारी मैंने आप लोगों को दी है। इसमें कुछ चीज़ें रिपीट भी हो गई, मैंने अभी देखा, तो आप लोग इसको पढ़िएगा और इसका नेक्स्ट वीडियो बुशमैन टू करके मैंने दोबारा से बनाऊंगी, आ, उसको मैं कल अपलोड करूंगी। तो ये जो प्राचीन मानव अनुकूलन चल आ, अभी भी कुछ प्रजातियां कर रही हैं, उसमें पिछला मेरा लेक्चर जो था वो पिग्मी पर था। अब बुशमैन पार्ट वन और बुशमैन पार्ट टू कल मैं आप लोगों को दोबारा से बना के दूंगी। इसमें आप लोगों को जब भी आपको लगे कि कोई चर्चा करनी है या कोई बात करनी है तो व्हाट्सएप ग्रुप हमारा बना हुआ है और उसमें मेरे नंबर हैं, आप लोग मुझसे बात कर सकते हैं। और कुछ भी समझ में नहीं आए मानव भूगोल में, किसी भी टॉपिक में, किसी भी चैप्टर में, तो आप लोग बेझिझक मुझे कॉल कर सकते हैं और मुझसे बात कर सकते हैं। धन्यवाद।